नमस्कार। आकाशवाणी से प्रस्तुत है समाचार संध्या। गृहमंत्री अमित शाह ने कहा, राष्ट्रीय राजधानी के कंटेनमेंट क्षेत्रों में घर घर स्वास्थ्य सर्वेक्षण किया जाएगा। गृहमंत्री राष्ट्रीय राजधानी में कोविड 19 से निपटने के प्रबंधन की समीक्षा के लिए कल सर्वदलीय बैठक की अध्यक्षता करेंगे। देश में कोविड 19 से संक्रमित लोगों के स्वस्थ होने की दर 50 प्रतिशत से अधिक हुई। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, सरकार की ओर से चीन के साथ राजनयिक और सैन्य स्तर पर बातचीत जारी है। बॉलीवुड अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत का निधन, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृहमंत्री और अन्य नेताओं ने उनके निधन पर शोक व्यक्त किया। और दुनिया भर में आज विश्व रक्तदान दिवस मनाया जा रहा है। समाचार संध्या में अपनी सहयोगी दिव्या तोमर के साथ मैं आनंद श्रीवास्तव। गृहमंत्री अमित शाह ने आज कहा कि नरेंद्र मोदी सरकार दिल्ली में कोविड 19 महामारी को नियंत्रित करने और राष्ट्रीय राजधानी को सुरक्षित रखने के लिए प्रतिबद्ध है। गृहमंत्री ने दिल्ली में कोविड 19 की स्थिति की समीक्षा के लिए एक बैठक की अध्यक्षता की, जिसमें केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन, दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल, मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल तथा अन्य वरिष्ठ अधिकारी शामिल हुए। ब्यौरा हमारे संवाददाता से।
गृहमंत्री अमित शाह ने कहा है कि अगले दो दिन के भीतर दिल्ली में कोविड 19 के परीक्षण की क्षमता दोगुनी कर दी जाएगी और अगले छह दिन में ये तीन गुनी हो जाएगी। बैठक में दिल्ली के नागरिकों की सुरक्षा के लिए कई निर्णय लिए गए। श्री शाह ने कहा कि दिल्ली के अस्पतालों में कोरोना मरीजों के लिए बिस्तरों की कमी को देखते हुए केंद्र सरकार ने दिल्ली सरकार को तुरंत परिवर्तित 500 रेल बोगियाँ उपलब्ध कराने का फैसला किया है। इससे दिल्ली में 8000 और बिस्तर उपलब्ध हो जाएँगे। इन रेल डिब्बों में कोविड 19 के इलाज की सभी सुविधाएँ उपलब्ध होंगी। कंटेनमेंट क्षेत्रों में घर घर स्वास्थ्य सर्वेक्षण किया जाएगा और इसकी रिपोर्ट एक सप्ताह के भीतर उपलब्ध होगी। प्रभावी निगरानी के लिए सभी निवासियों को अपने फोन में आरोग्य सेतु ऐप रखने को कहा जाएगा। श्री शाह ने कहा कि जाँच की सुविधा प्रत्येक मतदान केंद्र पर उपलब्ध कराई जाएगी। गृहमंत्री ने कहा कि नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर वी के पॉल की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है, जो निजी अस्पतालों में कोरोना इलाज के लिए कम दरों पर 60 प्रतिशत बिस्तर होना सुनिश्चित करेगी। ये समिति कोरोना की जाँच और इलाज की दरें भी तय करेगी। गृहमंत्री ने कहा है कि सरकार ने मृतकों के अंतिम संस्कार के संबंध में नए दिशा निर्देश जारी करने का निर्णय लिया है। समाचार कक्ष से दीपिका शर्मा।
केंद्र और राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभागों, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान तथा दिल्ली के तीनों नगर निगमों के डॉक्टरों का एक संयुक्त दल सभी कोरोना अस्पतालों का दौरा करेगा और इलाज की तैयारियों तथा स्वास्थ्य सुविधा ढांचे का निरीक्षण करने के बाद अपनी रिपोर्ट देगा।
गृहमंत्री अमित शाह ने आज दिल्ली के तीनों नगर निगमों के शीर्ष पदाधिकारियों के साथ एक अलग से बैठक की। आज दिन में हुई ये दूसरी बैठक थी। तीनों नगर निगमों के आयुक्तों ने भी बैठक में भाग लिया।
गृहमंत्री अमित शाह ने राष्ट्रीय राजधानी में कोरोना वायरस से निपटने के प्रबंधन की समीक्षा के लिए कल सर्वदलीय बैठक बुलाई है। गृहमंत्री ने भारतीय जनता पार्टी, आम आदमी पार्टी, कांग्रेस और बहुजन समाज पार्टी के दिल्ली के नेताओं को बैठक में आमंत्रित किया है। बैठक में केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव, दिल्ली के मुख्य सचिव और दिल्ली के प्रधान स्वास्थ्य सचिव भी हिस्सा लेंगे। श्री शाह ने आज दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल, मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन के साथ एक उच्च स्तरीय बैठक की। उन्होंने बैठक के बाद राष्ट्रीय राजधानी में कोरोना वायरस से निपटने के लिए कई उपायों की घोषणा की। गृहमंत्री अमित शाह ने कोविड 19 प्रबंधन के लिए दिल्ली सरकार की सहायता के लिए चार आईएएस अधिकारी को तुरंत नई दिल्ली स्थानांतरित करने का आदेश दिया है। इन अधिकारियों में वर्तमान में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में तैनात अवनीश कुमार और मोनिका प्रियदर्शनी और अरुणाचल प्रदेश में तैनात गौरव सिंह राजावत और विक्रम सिंह मलिक शामिल हैं। गृहमंत्री ने केंद्र से भी दिल्ली सरकार के लिए दो और वरिष्ठ आईएएस अधिकारियों एससीएल दास और एसएस यादव की तैनाती का आदेश दिया है।
देश में कोविड 19 महामारी से संक्रमित लोगों के स्वस्थ होने की दर 50 प्रतिशत से अधिक हो गई है। पिछले 24 घंटों के दौरान 8000 से ज्यादा लोग स्वस्थ हुए हैं। अब तक देश में कोविड 19 के संक्रमण से एक लाख बासठ हजार तीन सौ अठहत्तर लोग स्वस्थ हो चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि स्वस्थ होने की दर संकेत करती है कि संक्रमण से पीड़ित आधे से अधिक लोग स्वस्थ हो गए हैं। उचित समय से संक्रमण की पहचान और बेहतर चिकित्सा प्रबंधन से स्वस्थ होने की दर बढ़ी है। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद ने कोरोना वायरस से संक्रमित व्यक्तियों की जांच के लिए परीक्षण प्रक्रिया तेज कर दी है। सरकारी प्रयोगशालाओं की संख्या बढ़कर 646 और निजी प्रयोगशालाओं की संख्या दो हो गई है। पिछले 24 घंटे के दौरान एक लाख इक्यावन हजार व्यक्तियों की जांच की गई है।
केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में कोविड 19 से आज दो और लोगों की मौत हो जाने से मरने वालों की संख्या बढ़कर उनसठ हो गई है। जम्मू कश्मीर में फिलहाल 4,878 पॉजिटिव मामले हैं। अब तक दो हजार दो सौ उनासी मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। हिमाचल प्रदेश में आर्थिक प्रोत्साहन पैकेज के क्रियान्वयन के लिए राज्य के सभी जिलों में समीक्षा बैठकें आयोजित की जाएंगी। विधानसभा अध्यक्ष, मंत्री, उपाध्यक्ष, उपसभापति और मुख्य सचेतक इन समीक्षा बैठकों की अध्यक्षता करेंगे। एक रिपोर्ट।
ये समीक्षा बैठकें राज्य के सभी जिलों में कोविड 19 के संक्रमण को रोकने के लिए किए गए प्रबंधों और आर्थिक गतिविधियां बहाल करने के लिए जिला योजनाओं की समीक्षा को लेकर की जाएंगी। इन बैठकों की अध्यक्षता विधानसभा अध्यक्ष, मंत्रीगण, विधानसभा उपाध्यक्ष, डिप्टी चेयरमैन और मुख्य सचिव करेंगे। इन बैठकों के लिए जो प्रारूप तैयार किया गया उसमें कोविड 19 की रोकथाम के लिए प्रबंधों की समीक्षा, केंद्र व राज्य सरकार द्वारा शुरू किए गए प्रमुख कार्यक्रमों के कार्यान्वयन की समीक्षा, खर्च नहीं की गई धनराशि का उपयोग, मुख्यमंत्री की घोषणाओं की स्थिति और मुख्यमंत्री द्वारा रखी गई विकासात्मक कार्यों की आधारशिलाओं की प्रगति की समीक्षा शामिल है। पहली समीक्षा बैठक कांगड़ा जिले में आने वाली 16 तारीख को शुरू होगी, जो कि इस माह की उनतीस तारीख तक जारी रहेगी। संजीव सुंदरियाल, आकाशवाणी समाचार, शिमला।
हरियाणा में आज कोविड 19 के 432 नए पॉजिटिव मामले सामने आए हैं। 120 लोग स्वस्थ हो गए हैं। हरियाणा के स्वास्थ्य विभाग के अनुसार राज्य में कोरोना पॉजिटिव लोगों की संख्या 7,171 हो गई, जबकि स्वस्थ होने वाले लोगों की संख्या बढ़कर 2,923 हो गई है। अब तक कोरोना के 78 मरीजों की मौत हो चुकी है। राज्य में अब कोविड 19 के चार हजार एक सौ अंठानवे सक्रिय मामले हैं। चंडीगढ़ में कल पांच और लोगों में कोविड 19 संक्रमण की पुष्टि हुई। इसके साथ ही प्रदेश में कोरोना संक्रमण के मरीजों की संख्या बढ़कर 350 हो गई है और दो सौ पंचानवे लोग ठीक हो चुके हैं। बिहार में संक्रमण से स्वस्थ होने वालों की दर बढ़कर तिरसठ प्रतिशत हो गई है। राज्य में ठीक होने वाले मरीजों की संख्या तीन हजार नौ सौ पचहत्तर है। सिक्किम में आज कोविड 19 के पांच नए मरीजों की पुष्टि हुई है और इसके साथ ही राज्य में संक्रमित लोगों की संख्या तिरसठ पहुंच गई है। मिजोरम में पिछले 24 घंटे के दौरान पांच और लोगों में कोरोना संक्रमण की पुष्टि होने से राज्य में कुल रोगियों की संख्या 112 हो गई है। वहीं नगालैंड में इस महामारी से संक्रमितों की संख्या एक सौ अड़सठ हो गई है। इनमें से छिहत्तर स्वस्थ हो चुके हैं और बानवे का इलाज चल रहा है। तेलंगाना में एक ही दिन में दो सौ तिरपन लोगों में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई है।
तमिलनाडु में पिछले 24 घंटे में 1138 रोगी स्वस्थ हो चुके हैं। कुल सक्रिय मामलों की संख्या उन्नीस हजार छह सौ छिहत्तर हो गई है। स्वस्थ होने वालों की दर पचपन दशमलव नौ प्रतिशत है, जबकि कोरोना से मरने वालों की दर शून्य दशमलव नौ सात है। चेन्नई में कोविड मामलों की बढ़ती संख्या को देखते हुए अधिकारियों ने संक्रमण के प्रसार पर काबू पाने के लिए अपनी रणनीति में फिर बदलाव किया है। एक रिपोर्ट।
राज्य स्वास्थ्य विभाग और चेन्नई निगम ने कोविड 19 महामारी से निपटने के लिए रणनीति में बदलाव किया है। निगम के 15 जोन के सभी 200 विभाग में नई छोटी योजनाओं को लागू करने के लिए अलग से टीम बनाई गई है। यदि रोगी कई बीमारियों से पीड़ित है, उम्रदराज है या कई लक्षण हैं तो उन्हें अस्पताल भेजा जाता है। जिन रोगियों में लक्षण नहीं दिखाई दे रहे हैं उन्हें घर में क्वारंटीन या कोविड 19 उपचार केंद्रों में रखा जाएगा। संक्रमित रोगी के परिजनों और नजदीकी लोगों की जांच की जाएगी। गहन संक्रमण मुक्त अभियान घर घर जाकर इन्फ्लुएंजा बुखार जैसी बीमारी, बुखार शिविर और रोग प्रतिरोध क्षमता को बढ़ाने वाली दवाई संयुक्त रूप से वितरित करना इस संशोधित रणनीति में शामिल है। चेन्नई से जयसिंह की रिपोर्ट के साथ समाचार कक्ष से वीरेंद्र कौशिक।
केरल में कई दिनों के बाद आज एक दिन में सक्रिय मामलों की तुलना में ठीक होने वालों की संख्या ज्यादा रही। कोविड के चौवन नए मामलों की पुष्टि हुई, जबकि आज छप्पन मरीज ठीक हो चुके हैं। फिलहाल केरल में 1340 मरीजों का उपचार चल रहा है।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि कोविड 19 की चिकित्सा प्रणाली में रेमडेसिविर दवा को केवल आपात स्थिति में इस्तेमाल के लिए शामिल किया गया है। मंत्रालय ने कहा है कि जारी किए गए दिशा निर्देशों में साफ तौर पर कहा गया है कि फिलहाल इसके इस्तेमाल के लिए ज्यादा परिणाम उपलब्ध नहीं हैं। मंत्रालय का ये स्पष्टीकरण मीडिया में आई इन खबरों के बाद आया है कि रेमडेसिविर का इस्तेमाल कोविड 19 की चिकित्सा के लिए किया जा सकता है और ये देश में उपलब्ध है। मंत्रालय ने कहा है कि ये दवा अमरीका खाद्य और दवा प्रशासन से अनुमोदित नहीं है और वहां भी इसका इस्तेमाल आपात स्थिति में ही किया जाता है। सरकार ने कहा है कि सोशल मीडिया पर चल रहा सख्त लॉकडाउन लगाने का दावा करने वाला संदेश असत्य है। एक ऐसा ही संदेश फेसबुक पर चल रहा है जिसमें दावा किया गया है कि 18 जून से लॉकडाउन लागू किया जाएगा। प्रेस सूचना कार्यालय पीआईबी ने ट्वीट में कहा है कि ऐसी किसी योजना पर विचार नहीं चल रहा है। पीआईबी ने लोगों से अफवाहों से बचने का आग्रह किया है।
आकाशवाणी का समाचार सेवा प्रभाग आज फोन इन कार्यक्रम में कोविड 19 पर विशेष परिचर्चा प्रसारित करेगा। भारतीय जन स्वास्थ्य संस्थान के अध्यक्ष डॉक्टर के श्रीनाथ रेड्डी परिचर्चा में भाग लेंगे। इसे रात नौ बजकर तीस मिनट से एफएम गोल्ड और अतिरिक्त मीटरों पर सुना जा सकता है। श्रोता स्टूडियो में सीधे फोन कर विशेषज्ञ से सवाल पूछ सकते हैं। नंबर है शून्य एक एक दो तीन तीन एक चार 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 चार। हमारा टोल फ्री नंबर है एक आठ शून्य शून्य एक एक पाँच सात छह सात। आकाशवाणी का समाचार सेवा प्रभाग विशेषज्ञों की सलाह श्रृंखला में कोविड 19 महामारी के बारे में जाने माने चिकित्सा विशेषज्ञों की राय प्रसारित करता है। इस श्रृंखला में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स नई दिल्ली के गठिया रोग विभाग के प्रमुख डॉक्टर उमा कुमार ने लोगों को उचित सामाजिक दूरी का पालन करने, हाथों की स्वच्छता और खांसते और छींकते समय सावधानी बरतने की सलाह दी है।
जो बिहेवियरल थेरेपी है लाइक हाथों का बार बार धोना सोप वाटर से ट्वेंटी सेकेंड तक या फिर हैंड सैनिटाइजर यूज करना, सोशल या फिजिकल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना, खांसने छींकने का एक प्रॉपर तरीका जो है वो समझना और उसको फॉलो करना।
रक्षा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि एनडीए सरकार ने 2014 से 19 तक जम्मू कश्मीर के विकास के लिए दो लाख करोड़ रुपए से अधिक की धनराशि का आवंटन किया है। जम्मू जम्मू जनसंवाद रैली को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संबोधित करते हुए श्री सिंह ने कहा कि सरकार जम्मू कश्मीर का इतना जबरदस्त विकास करेगी कि पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर के लोग भारत का हिस्सा बनने की मांग करने लगेंगे।
आगामी पांच वर्षों में हम लोगों की कोशिश है जम्मू कश्मीर की तस्वीर इतनी बदल जाएगी कि पीओके के लोग भी आपसे रश्क करेंगे कि काश हम भी इस वक्त भारत में होते तो हमारे दिन भी बदल जाते।
रक्षा मंत्री ने कहा कि मोदी सरकार ने कई क्रांतिकारी निर्णय लिए हैं और जम्मू कश्मीर में संबंधित संविधान के अनुच्छेद 370 को निरस्त करने का फैसला भी इन्हीं में से एक है। उन्होंने कहा कि हमारे सुरक्षा बल आतंकवादियों को माकूल जवाब दे रहे हैं।
हमारे सेना के जवान, हमारे अर्धसैनिक बल, हमारी जम्मू कश्मीर के पुलिस और इंटेलिजेंस के म्यूचुअल कोऑर्डिनेशन से उनकी शरारत का मुंहतोड़ जवाब जम्मू कश्मीर की धरती पर दिया जा रहा है।
रक्षा मंत्री ने कहा कि कोविड 19 के प्रकोप की इस घड़ी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व की न सिर्फ भारत में बल्कि दुनिया भर में सराहना हो रही है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री ने कोरोना आपदा को एक चुनौती के रूप में लिया है और इससे निपटने के लिए कई बड़े और महत्वपूर्ण फैसले किए हैं। श्री राजनाथ सिंह ने कहा कि कोविड 19 के प्रकोप का देश की अर्थव्यवस्था पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है, लेकिन प्रधानमंत्री ने इससे निपटने के लिए देशवासियों के लिए 20 लाख करोड़ रुपए के पैकेज की घोषणा की है। चीन के साथ सीमा विवाद के मुद्दे पर श्री सिंह ने कहा कि दोनों देशों के बीच राजनयिक और सैन्य स्तर पर बातचीत जारी है।
जो विवाद भारत और चीन के बीच पैदा हुआ है, इस समय मिलिट्री लेवल पर बातचीत चल रही है। चाइना ने भी यह इच्छा व्यक्त की है कि बातचीत के द्वारा इसका समाधान निकाला जाना चाहिए। हम लोगों की भी यह कोशिश है कि मिलिट्री लेवल पर और डिप्लोमेटिक लेवल पर बातचीत के द्वारा इंडो चाइना के बीच जो इस समय टसल है, इसका समाधान निकाला जाए। लेकिन इतनी बात मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि हम अपने राष्ट्रीय स्वाभिमान, नेशनल प्राइड से किसी भी सूरत में समझौता नहीं करेंगे। यह हम आपको भरोसा दिलाते हैं, हम आपको विश्वास दिलाते हैं।
रक्षा मंत्री ने विपक्ष को आश्वस्त किया कि केंद्र सरकार सीमा पर गतिविधियों के बारे में संसद या किसी अन्य को अंधेरे में नहीं रखेगी और उपयुक्त समय पर विस्तृत जानकारी उनके साथ साझा की जाएगी।
जम्मू कश्मीर के पुंछ जिले में आज नियंत्रण रेखा के पास पाकिस्तानी सेना की ओर से गोलाबारी में सेना का एक जवान शहीद हो गया और दो अन्य घायल हुए। ये गोलाबारी पुंछ जिले के शाहपुर करनी सेक्टर में बनवात और अन्य इलाकों में हुई। गोलाबारी में सेना के तीन जवान घायल हो गए, जिनमें से एक जवान ने अस्पताल में दम तोड़ दिया। इस महीने पुंछ और राजौरी जिलों में पाकिस्तानी सेना की ये तीसरी गोलाबारी है, जिसमें हमारे जवान हताहत हुए हैं। जम्मू कश्मीर में इस वर्ष 10 जून तक नियंत्रण रेखा पर पाकिस्तान की ओर से कम से कम 2027 बार संघर्ष विराम का उल्लंघन हुआ है। मार्च में सबसे ज्यादा 411 बार संघर्ष विराम का उल्लंघन हुआ। पिछले साल के इस महीने की तुलना में इनमें लगभग उनहत्तर प्रतिशत की वृद्धि हुई है। इस साल जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में लगभग 100 आतंकवादी मारे गए हैं। भारतीय सेना ने पिछले सप्ताह कहा था कि वो सीमा पार से घुसपैठ के किसी भी प्रयास को विफल करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। सेना ने दोहराया है कि घुसपैठ के अधिकतर प्रयास विफल कर दिए गए हैं।
ये समाचार हमारी website news on AIR dot com slash Hindi और हमारे mobile app news on AIR पर भी उपलब्ध हैं।
अपने साथ अपनों का ध्यान रखो। बड़े बुजुर्गों का तुम ध्यान रखो। महामारी से लड़ना है बहुत जरूरी। ज्यादा पास न जाना, रखो दो गज दूरी। सुरक्षित दादा दादी, नाना नानी अभियान, अपने साथ अपनों का ध्यान।
आगे बढ़ने से पहले मुख्य समाचारों पर एक नजर। गृहमंत्री अमित शाह ने कहा, राष्ट्रीय राजधानी के कंटेनमेंट क्षेत्रों में घर घर स्वास्थ्य सर्वेक्षण किया जाएगा। गृहमंत्री राष्ट्रीय राजधानी में कोविड 19 से निपटने के प्रबंधन की समीक्षा के लिए कल सर्वदलीय बैठक की अध्यक्षता करेंगे। देश में कोविड 19 से संक्रमित लोगों के स्वस्थ होने की दर 50 प्रतिशत से अधिक हुई। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, सरकार की ओर से चीन के साथ राजनयिक और सैन्य स्तर पर बातचीत जारी है। बॉलीवुड अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत का निधन, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृहमंत्री और अन्य नेताओं ने उनके निधन पर शोक व्यक्त किया। और दुनिया भर में आज विश्व रक्तदान दिवस मनाया जा रहा है।
उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सभी सरकारी स्कूलों में नियुक्त अध्यापकों से सत्यापन के आदेश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को समर्पित दल गठित करने को कहा है, जो सरकारी स्कूलों में नियुक्त अध्यापकों के दस्तावेजों का सत्यापन करेंगे। मुख्यमंत्री ने अपने आवास पर वरिष्ठ अधिकारियों के साथ पूरी जांच के आदेश दिए हैं। उन्होंने माध्यमिक शिक्षा, उच्च शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा, सामाजिक कल्याण और कस्तूरबा गांधी विद्यालयों में नियुक्त शिक्षकों के दस्तावेजों की जांच करने को कहा है। गुजरात सरकार कल से घर पर पढ़ाई का कार्यक्रम शुरू कर रही है। राज्य के शिक्षा मंत्री भूपेंद्र सिंह चुड़ासमा ने बताया कि दूरदर्शन का गुजराती चैनल डीडी गिरनार तीसरी से आठवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों के लिए प्रतिदिन शिक्षा सत्रों का प्रसारण करेगा। हमारे संवाददाता ने बताया है कि इससे कोरोना महामारी के कारण स्कूलों के बंद रहने के दौरान बच्चों की पढ़ाई जारी रह सकेगी।
गुजरात सरकार की इस नई पहल होम स्कूलिंग कार्यक्रम को Gujarat Council for Education Research and Training GCERT द्वारा विकसित किया गया है। इसका प्रसारण डीडी गिरनार चैनल से 15 अगस्त तक किया जाएगा। राज्य के शिक्षा मंत्री श्री भूपेंद्र सिंह चुड़ासमा के अनुसार कक्षा तीन से आठ के छात्रों के लिए रोजाना 30 मिनट, जबकि कक्षा नौ से बारह के छात्रों के लिए रोजाना एक घंटे का कार्यक्रम टेलीकास्ट होगा। उन्होंने कहा कि जिसके पास टीवी की सुविधा नहीं है, ऐसे छात्रों को स्वशिक्षण सामग्री दी जाएगी।
घरे सीखिए नाम से यह स्वशिक्षण सामग्री इस तरह से तैयार की गई है कि छात्र अपने आप या पेरेंट्स की मदद से भी पढ़ाई कर सकता है। राज्य सरकार ने 30-35 छात्रों के ऐसे क्लस्टर भी बनाए हैं जिनके ऊपर शिक्षकों द्वारा फोन कॉल के माध्यम से निगरानी रखी जाएगी। विशेषज्ञों के अनुसार इस पहल से छात्रों को अपनी पढ़ाई जारी रखने के साथ साथ कोविड 19 के संक्रमण से बचाव में भी मदद मिलेगी। योगेश पंड्या, आकाशवाणी समाचार, अहमदाबाद।
मध्य प्रदेश सरकार राज्य को आत्मनिर्भर बनाने के अभियान में महिला स्वयं सहायता समूहों को भी शामिल कर रही है। राज्य सरकार आगामी दिनों में इन समूहों को विभिन्न आर्थिक गतिविधियों के लिए 1433 करोड़ रुपए का काम उपलब्ध कराएगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि महिला स्वयं सहायता समूहों को उनके गाँव की जरूरत के मुताबिक वस्तुओं का निर्माण करना चाहिए और सरकार उन्हें बाजार उपलब्ध कराने में मदद करेगी। एक रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश में महिला स्व सहायता समूहों को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए लगभग 400 करोड़ रुपए की लागत से विद्यार्थियों के लिए यूनिफॉर्म बनाने का कार्य उन्हें दिया जा रहा है। इसके अलावा टेक होम राशन तैयार करने के लिए 700 करोड़ रुपए तथा आजीविका विकास के लिए पैंसठ करोड़ रुपए के काम भी इन समूहों को सौंपे जाएँगे। वहीं पीपीई किट सहित अन्य कार्यों के लिए भी 300 करोड़ रुपए से अधिक की राशि महिला समूहों को दी जाएगी। लॉकडाउन की अवधि में बीस हजार से अधिक स्व सहायता समूह की सदस्यों ने 105 लाख से अधिक मास्क बनाकर बेचे, जो कि देश में सबसे ज्यादा है। महिला समूह ने नब्बे हजार लीटर सैनिटाइजर तथा सत्रह हजार लीटर हैंड वॉश भी बनाया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना के विरुद्ध लड़ाई में अपने गाँव और क्षेत्र को जागरूक करने में महिला स्व सहायता समूह आदर्श बने। वे अपने गाँव व क्षेत्र में कोरोना के प्रति जागरूकता भी फैलाएँ। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
उत्तर प्रदेश सरकार ने कहा है कि वे राज्य के आम उत्पादक किसानों और निर्यातकों के हितों के लिए प्रतिबद्ध हैं। हमारे संवाददाता ने बताया है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में आम निर्यात और विपणन के बारे में समीक्षा बैठक में राज्य में उत्पादित आम के अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ब्रांडिंग करने का निर्देश दिया है। एक रिपोर्ट।
मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार राज्य में आम उत्पादकों और निर्यातकों के कल्याण और हितों के लिए प्रतिबद्ध है। उन्होंने राज्य से आम निर्यात बढ़ावे के लिए पुराने बगीचों के जीर्णोद्धार, शीतगृहों और पैकेजिंग सुविधाओं की व्यवस्था तथा क्रेता विक्रेता गोष्ठियों की आवश्यकता सुनिश्चित करने के लिए कहा। साथ ही आम आधारित उद्योगों को भी बढ़ावा दिए जाने की आवश्यकता बताई। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा घोषित विशेष आर्थिक पैकेज के अंतर्गत आम उत्पादकों और निर्यातकों के लिए अनुदान की संभावनाएँ भी तलाशी जानी चाहिए। उन्होंने प्रदेश में गंगा किनारे क्षेत्रों में आम की ऑर्गेनिक खेती करने पर बल दिया। राज्य में आम उत्पादक जनपदों में मुख्य रूप से राजधानी लखनऊ सहित सहारनपुर, मेरठ, बागपत, बुलंदशहर, अमरोहा, बाराबंकी, हरदोई, सीतापुर, अयोध्या, प्रतापगढ़ और बनारस शामिल हैं। हालाँकि यहाँ पर आम की बहुत सी प्रजातियाँ हैं, लेकिन दशहरी, लंगड़ा, चौसा, रामकेला, रातौल, लखनऊआ, सफेदा, गौरजीत, आम्रपाली और मलका आम की सबसे ज्यादा मांग रहती है। एम एस यादव, आकाशवाणी समाचार, लखनऊ।
असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने गैस कुआं आग दुर्घटना से हुए नुकसान का आकलन करने के लिए तिनसुकिया जिले के बागजान क्षेत्र का दौरा किया। उन्होंने तेल इंडिया लिमिटेड और अन्य एजेंसियों के विदेशी विशेषज्ञों और अन्य विशेषज्ञों द्वारा किए जा रहे नियंत्रण उपायों का जायजा लिया और आग बुझाने की अब तक की प्रगति की समीक्षा की। उन्होंने क्षेत्र के प्रभावित लोगों के लिए बागजान में स्थापित राहत शिविर का भी दौरा किया। गैस से आग लगने की घटना से प्रभावित लोगों से सहानुभूति प्रकट करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि ऐसी घटना बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है और अप्रत्याशित है। उन्होंने आश्वासन दिया कि प्रभावित लोगों को उनके नुकसान का अधिकतम मुआवजा प्रदान किया जाएगा। श्री प्रधान ने लोगों से गैस की आग को नियंत्रित करने में सरकार को अपना पूरा सहयोग देने का अनुरोध किया।
श्रीलंका सरकार ने कहा है कि वो एक अगस्त से पहले कोलंबो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को फिर से खोलने पर विचार कर रही है। इससे पहले सरकार ने एक अगस्त से पर्यटकों के लिए देश को खोलने की योजना बनाई थी। पर्यटन और विमानन मंत्री प्रसन्ना रणतुंगा ने आज कहा कि श्रीलंका आने का इंतजार कर रहे सभी लोगों को फिर से हवाई अड्डा खोलने से पहले उन्हें लाया जाएगा। श्री रणतुंगा ने कहा कि लगभग बीस हजार से अधिक श्रीलंका के लोग वापस लौटने की उम्मीद कर रहे हैं, जबकि कम से कम दस हजार लोगों को लाया गया और उन्हें क्वारंटीन में रखा गया है। बांग्लादेश में कई मंत्रियों और वरिष्ठ अधिकारियों के कोरोना वायरस से संक्रमित होने की खबर है। शनिवार रात को धार्मिक मामलों के राज्य मंत्री शेख मोहम्मद का हृदयघात के बाद ढाका के सैनिक अस्पताल में निधन हो गया। वो कोरोना वायरस से संक्रमित थे। पूर्व स्वास्थ्य मंत्री मोहम्मद नसीम की भी कल मृत्यु हो गई। वो भी कोरोना संक्रमित थे। इस बीच स्वास्थ्य सेवा महानिदेशालय ने बताया है कि देश में 3,141 नए व्यक्ति कोरोना वायरस से संक्रमित हुए हैं। इसके साथ ही संक्रमित लोगों की संख्या अट्ठासी हजार दो सौ पचास तक पहुंच गई है।
ये समाचार हमारी website news on A I R dot com slash Hindi और हमारे mobile app news on A I R पर भी उपलब्ध है।
अरे बबलू, लॉकडाउन खुलते ही टहलने निकल पड़े। महामारी अभी फैली हुई है।
सरपंच जी टहलने नहीं, काम पे वापस जा रहे हैं।
तुझे डर नहीं लगता वायरस पकड़ लेगा?
पहले थोड़ा बहुत डर लगता था, फिर पता चला कि अगर मैंने पूरी सावधानी बरती तो ये बीमारी होने की संभावना कम है। सबसे महत्वपूर्ण है ये मास्क। काम पर मास्क हमेशा पहनूंगा, समय समय पर हाथ धोता रहूंगा और दूसरों से हर वक्त कम से कम दो गज की दूरी बनाए रखूंगा। खुद को, दूसरों को और अपने परिवार वालों को भी सुरक्षित रखूंगा।
अरे भाई मेरी जिम्मेदारी बनती है तुझे चेतावनी देना, सो दे दिया।
जब देश के मेडिकल और स्वच्छता कर्मचारी रोज कोरोना वायरस से लड़ने का काम कर रहे हैं तो हमारी भी तो जिम्मेदारी बनती है अपना काम करने की।
बबलू तुझे कुछ हो गया तो?
हजारों लोग इस बीमारी को हराकर ठीक हो चुके हैं और अगर किसी कारण मुझे ये बीमारी हो भी जाए तो सरकार ने अस्पताल में हमारे इलाज के लिए पर्याप्त व्यवस्था कर रखी है। ये घबराने का वक्त नहीं, एक दूसरे का हौसला बढ़ाने का वक्त है। कोरोना वायरस से हमें लड़ाई जारी रखनी पड़ेगी और उससे डर कर नहीं, पूरी सावधानी के साथ डट कर चलिए। रुकी जिंदगी को आगे बढ़ाएं, देश को आत्मनिर्भर बनाएं। जय हिंद।
ये आकाशवाणी है।
लोकप्रिय फिल्म अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत का आज निधन हो गया। पुलिस ने बताया कि अभिनेता ने मुंबई के बांद्रा स्थित अपने निवास पर फांसी लगा ली। वो चौंतीस वर्ष के थे। मुंबई पुलिस के प्रवक्ता उपायुक्त प्रणय अशोक ने बताया कि आत्महत्या का कोई कारण पता नहीं लगा है और घटनास्थल पर कोई पत्र नहीं मिला है। पिछले सोमवार को सुशांत सिंह की पूर्व प्रबंधक दिशा सालियान ने भी मुंबई में अपने अपार्टमेंट की चौदहवीं मंजिल से छलांग लगाकर आत्महत्या कर ली थी। सुशांत बिहार के मूल निवासी थे और अपने परिवार में सबसे छोटे थे। सुशांत के परिवार में उनके पिता और चार बड़ी बहनें हैं।
अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की आत्महत्या ने आज सभी को सदमे और अविश्वास में छोड़ दिया। M S Dhoni the untold story, PK और केदारनाथ जैसी फिल्मों के लिए उन्होंने कई पुरस्कार जीते। शाहरुख खान, अक्षय कुमार, संजय दत्त सहित कई बॉलीवुड हस्तियों ने एक प्रतिभाशाली कलाकार के खोने पर शोक व्यक्त किया। सुशांत के निधन पर शोक व्यक्त करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनके परिवार और प्रशंसकों के प्रति संवेदना व्यक्त की और कहा कि एक प्रतिभावान युवा अभिनेता बहुत जल्दी चले गए। सुपरस्टार शाहरुख खान ने कहा कि वह अभिनेता सुशांत की ऊर्जा और मुस्कान को याद करेंगे। सुशांत टीवी धारावाहिक के माध्यम से अभिनय में कदम रखने से पहले दिल्ली टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी में मैकेनिकल इंजीनियरिंग के छात्र थे। वह लोकप्रिय टीवी शो पवित्र रिश्ता में अपनी भूमिका के साथ घरेलू नाम बन गए। सुशांत ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत 2013 में फिल्म काई पो छे से की, जिसके लिए उन्हें पदार्पण के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए नामांकन मिला। इसके बाद उन्होंने 2013 में रोमांटिक कॉमेडी शुद्ध देसी रोमांस और 2015 में action thriller detective Byomkesh Bakshi में अभिनय किया। 2014 में रिलीज हुई फिल्म पीके उनकी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म रही, जिसमें उन्होंने सहायक भूमिका निभाई थी। इसके बाद 2016 में sports biopic M S Dhoni the untold story में उनके प्रदर्शन के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार का अपना पहला नामांकन मिला। सुशांत ने 2018 में केदारनाथ और 2019 में छिछोरे जैसी व्यावसायिक रूप से सफल फिल्मों में अभिनय किया। विडंबना यह है कि उनकी आखिरी फिल्म छिछोरे आत्महत्या के मुद्दे से जुड़ी थी। स्वीटी जैन, आकाशवाणी समाचार, मुंबई।
उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृहमंत्री और अन्य नेताओं ने सुशांत सिंह राजपूत के निधन पर गहरा शोक व्यक्त किया है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत के निधन पर दुख व्यक्त करते हुए कहा कि युवा और प्रतिभावान अभिनेता सुशांत सिंह ने सिल्वर स्क्रीन पर कई यादगार चरित्रों का जीवंत अभिनय किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनके निधन पर गहरा शोक व्यक्त किया है। एक ट्वीट में प्रधानमंत्री ने कहा कि एक उभरता युवा अभिनेता बहुत जल्दी चला गया।
और अब एक नजर कल के मौसम पर।
राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में न्यूनतम तापमान 28 डिग्री और अधिकतम 41 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का अनुमान है। शहर में बादल छाए रहने और बूंदाबांदी होने की संभावना है। मुंबई में आमतौर पर बादल छाए रहेंगे, कुछ स्थानों पर भारी बारिश होने का अनुमान है। न्यूनतम और अधिकतम तापमान 24 और 31 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की उम्मीद है। चेन्नई में सामान्य रूप से बादल छाए रहने के साथ हल्की बारिश हो सकती है। न्यूनतम और अधिकतम तापमान उनतीस और 40 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की आशा है। कोलकाता में सामान्य रूप से बादल छाए रहेंगे, एक या दो बार बारिश होने या गरज के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। न्यूनतम तापमान 27 डिग्री और अधिकतम 31 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का अनुमान है। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के जम्मू में अधिकतम तापमान 41 डिग्री और न्यूनतम 25 डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद है। आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। श्रीनगर में भी आंशिक तौर पर बादल छाए रहेंगे। शहर में अधिकतम तापमान उनतीस और न्यूनतम 14 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की उम्मीद है। गिलगित में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे और गरज के साथ छींटे पड़ने या आंधी चलने की संभावना है।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। गृहमंत्री अमित शाह ने कहा, राष्ट्रीय राजधानी के कंटेनमेंट क्षेत्रों में घर घर स्वास्थ्य सर्वेक्षण किया जाएगा। गृहमंत्री राष्ट्रीय राजधानी में कोविड 19 से निपटने के प्रबंधन की समीक्षा के लिए कल सर्वदलीय बैठक की अध्यक्षता करेंगे। देश में कोविड 19 से संक्रमित लोगों के स्वस्थ होने की दर 50 प्रतिशत से अधिक हुई। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, सरकार की ओर से चीन के साथ राजनयिक और सैन्य स्तर पर बातचीत जारी है। बॉलीवुड अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत का निधन और दुनिया भर में आज विश्व रक्तदान दिवस मनाया जा रहा है। इसके साथ ही समाचार संध्या का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।